इस एनिमे मूवी का लास्ट का सीन देखते वक्त सच में गूस बंब आ जाएंगे, मतलब रॉंक्टे कड़े हो जाएंगे, ऐसा सीन है, नमश्कार दोस्तों, इस वीडिये हम बात करूँगा, My Hero Academia, Two Heroes एनिमे मूवी के बारे में, इसके बारे में अगर थोड़ी जानकारी मै दूं, तो इससे पहले इसके चार सीजन आ चुके हैं, जो अभी तक मैंने दो सीजन का रिव्यू कर दिया है, आप चाहें, तो इसी चैनल के उपर जाकर उनको देख सकते हैं, थोड़े बहुत व्यूज बढ़ा देना, बट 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 पहले ये वीडियो पूरी देख होता है, उसकी बेटी ने इसको invite किया होता है, कैर वो क्यों किया होता है, जब आपने movie देखोगे तब समझ जाओगे, इस island पर villains आ जाते हैं, और इस island को अपने control में ले लेते हैं, अब कैसे All Might या फिर Deku, ये दोनों कैसे इस island पर फसे हुए लोगों को जो hostage बना लेते है कैसे इनको बचाते हैं, तो इन सब चीजों के लिए तो आपको ये movie देखने पड़ेगी, और कुछ एक twist भी आते हैं, जो काफी जादा अच्छे हैं, जायर सी बात है कि All Might जो इन hostage को जैसे बचा भी लेता है, लेकिन जो last में जो fight दिखाय जाती है, वो यार extreme level के होती है, इतनी जवर्दस fight मैंने expect नहीं की थिया, इस movie की शुरुआत में जो interest create होता है, obviously interest create कर पाती है, बहुत अच्छी story मुझे लगी, और last में जितना starting में interest create हो था, उससे double, triple, यानि मैं कहूँँ कि बहुत जादा interest और जादा create हो जाता है, जैसे कि मैंने starting में का last की fight देखते व बारे में आपको बताएब न, चोटा सा गरेक आप लोगों के साथ एक चोटा सा एक scene discuss करूँ, मैं आप लोगों को ज़्यादा detail नहीं दूँगा, but मन कर रहा है न, थोड़ी बहुत तो बताने की चाह हो रही है, तो Deku और All Might एक villain के opposite fight कर रही है, दोनों के दोनों, और जह मुवी की, जबसे अच्छी बात मुझे यह लगती है कि इनके सामने जैसी भी प्रिस्तिती आ जैती है, जैसी भी situation आती है, जैसे कि All Might उसके सामने तो भाई साब ऐसी situation आती रहती है कि अपने आपको हर टाइम पूश करता है, हर एक character अपने आपको पूश करता है, मतलब हो हम अपनी लाइफ में भी follow कर सकते हैं, क्योंकि हमारी लाइफ में बहुँ सादा problem आती है और हम अपनी लाइफ के खुद के super hero है, तो अपने आपको साबित करने के लिए हम रोज उन परिस्तितियों से लड़ते हैं, देखो अगर हार मान जेंगे तो वैसे भी कुछ मिलना अच्छी बात लिए है कि अपनी परिस्तितियों से लड़ो और जो काफी जादा हमें आगे बढ़ने के लिए मोटिवेट करते हैं, अब एक चीज जो है कि अपनी लाइफ में हमें आगे बढ़ने के लिए जो मोटिवेशन बाहर से लेते हैं, वो बैटरी होगा कि आप एक यंग वर्जन भी हमें देखने को मिलते हैं, और साती साथ इसका एक दोस्त भी हमें देखने को मिल जाता है, जो ये दोनों अमेरिका में थे, तो एक कर दोस्त के दिखाया है कालिफोनिया का, शायद मुझे नाम या त्दिया रहा है कुछ और था, इस मुवी के अंदर ज्यादा तर focus किया गया है Deku और All Might के उपर, obviously इसके जो बाकी जो classmate थे, Deku के जो classmate थे, वो आते हैं इस island के उपर, उनकी थोड़ी बहुत इसमें fights दिखाया जाती है, लेकिन main focus इसमें दिखाया गया है Deku और All Might, मैं जादा कहूंगा कि Deku के उपर जादा focus रहा है, इसम All Might ने उसे अपना successor चुना है, तो बहुत सही सोच समच के चुना है, और वो इस चीज के लिए काभील है कि हाँ, जो one for all, जो power है, वो उसको संभाल सकता है, और यह सब चीजे हमें last के scene में दिखाया जाती है, मेरे तरह से इस anime movie को दूँगा, मैं 7 out of 10,000 अगर किसी ने movie दे किसी ने अगरे संटे है, आत रहती है, और इस चीजे है, और रहती है, तो ही मेरे ओूरे किसी नेखजर के बहुतária जन्य चुना है, और यह करेका है